नमस्कार आप जूर चुके हैं नेक्स्ट नाइ नियूस जिनेशन के साथ और मैं हूँ आपके साथ नेहा उत्तर परदेश विधान सब चुनाव से पहले भीम आर्मी चीफ चंदर शेकर आजाद एक बाद फिर से चर्चा में आ गए हैं चुनावों में BSP सुप्रीमो मायवती और चंदर सेखर आजाद आमने सामने नजर आ रहे हैं हाल ही में भीम आर्मी छोड़कर कुछ नेताओं ने BSP का हाथ थामा था और इसे मायवती ने उनकी घर वापसी बताया था इसके साथ मायवती ने साफ कर दिया कि इस बार उनकी पार्टी युवाओ पर जादा जोड़ देगी और टिकट वितरन में भी ये नजर आएगा जब कि इससे बहरे चंदर सेखर चुनाओ प्रचार के दोरान रनीती के तहट खुद को युवाओ के चैरे के रूप में पेश कर रहे थे चंदर शेखर राजात के पुराने इंटरव्यू भी सामने आया है जिसमें उनसे मायावती को सामने लाकर पूछा गया है कि किस तरीके से मायावती जिसमें उनसे मायवती को लेकर सवाल पूछा जाता है भीम आर्मी चीफ से सवाल किया गया था क्या आपकी मायवती से कभी मुलाकात हुई है तो वो आपको बीजेपी का एजेंट बताती है राजनिती में क्या आप उनका विकल्प बनना पसंद करेंगे सवाल का जवाब देते हुई चंदरशेकर ने कहा कि मैं देश में बहुजनों को सत्ता में स्थापित करने का काम करूँगा मैं किसी के खिलाब बिलकुल काम नहीं करूँगा चंदरशेकर आगे बताते है मायवती जी मेरी बुआ जी लगती है और वो मुझे बीजेपी का एजेंट कहती है इससे पहले वो मुझे कॉंग्रेस का एजेंट बताती थी दरसल वो सही नहीं नहीं ले पा रही है कभी वो बीजेपी का एजेंट बताती है तो कभी वो कॉंग्रेस का एजेंट बताती है मैं भहुजनों का एजेंट हूँ, जब तक बाबा साहईब और कांशिराम का सपना पूरा नहीं करूँगा, तब तक चुप नहीं बैठूँगा, मगर सवाल ये है कि मेरा ना कभी कॉंग्रेस के साथ गट बंदन हुआ, और ना ही बीजेपी के साथ कोई गट बंदन हुआ, म ऐसली सवाल आज भी दलितों के लिए सामाजिक फागिदारी है, हमारे कितने लोग आज देश के शिर्ष पदों पर बैटे हुए हैं, जब तक हमारे समाज के लोग उचे पदों तक पहुँचेंगे तो हमारे बारे में सोचेगा कौन, अभी तक तो ऐसे लोग हैं जो पान 9 News Nation, धन्यवाद!